Hello guys welcome back to my mom's channel Anisa ji Ka kitchen. तो आज हम लोग आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं
मटर Matar Pulao की recipe.
Winter special Dawat वाला Matar Pulao, वो भी घर पे। है ना मम्मी?
हाँ।
हाँ तो इसे कैसे बनाना है ये मेरी मम्मी बताएँगे।
सबसे पहले हमें तेल लेना है एक चम्मच। तेल गरम हो जाए तो हम कांदा डालेंगे उसमें।
एक कांदा,
एक तेज़ पत्ते डाले। सब खड़े मसाले, दो इलायची, काली, बड़ी, छोटी, दालचीनी, ज़ीरा, गोल मिर्च सब ये डालें।
गोल मिर्च हाँ।
अब इसको हल्का हम लाल करेंगे।
हाँ।
ज़्यादा लाल नहीं करेंगे, हल्का।
कांदे का कलर पिंक हो जाएगा तो।
दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाले, उसको भी कच्चापन निकालेंगे।
हम्म। अच्छे से हम्म भून लेंगे इसे और कच्चापन निकाल लेंगे।
अब मिर्ची डाले अपने, मैं चार मिर्ची डाली तिखी। अब ये काजू डाल दिए, पाँच छः काजू। इसको भूजेंगे। अब इसमें हम मटर डाल देंगे। इसको भी भूजेंगे मिला के अच्छे से।
भिगाई हुई मटर थी कि नॉर्मल?
नहीं नहीं, वो ताज़ी फ्रेश मटर, एक चम्मच सौंफ का पाउडर और धनिया पाउडर।
हम्म।
ये भी डाल के इसको अच्छे से खूब मिला के भूज लेंगे। नमक अपने हिसाब से इसको ढक देंगे।
कितने मिनट?
पाँच छः मिनट इसको ढक लेंगे।
लो मीडियम?
हाँ जल्दी मटर गल जाएगी थोड़ी।
हम्म।
अभी गल गया, हमने चावल भिगा के रखे थे बीस मिनट।
हम्म।
अभी हम चावल सब भिगा हुआ चावल इसके अंदर डाल रहे।
हम्म।
इसको मिक्स करेंगे।
हम्म।
अच्छे हल्के हाथ से हाँ चावल टूटे ना।
हम्म क्योंकि हमने भिगाए थे पहले चावल।
हाँ अब पानी डालेंगे हम।
पानी कितना डालना है?
चावल के हिसाब से हम अंदाज़ लगा लेंगे, चार अंगुल हम
अच्छा। हाँ अगर आप मेरी मम्मी के वीडियोस पहले से देखते हो तो आपको पता होगा हमारी एक ट्रिक है, मेरी मम्मी की ट्रिक है। हम यहाँ पे कलछुल से जो भी चमचा होता है उससे नाप के देख रहे हैं कि चार उंगली तक के लाइन तक आनी चाहिए।
बराबर अब ढक दिए उसको, उबाल आने लगा।
हम्म
अब इसको खोल के देखे, देखो सब मटर ऊपर देसी घी डाल दो थोड़ा तो खुश खिले खिले।
हम्म। ये पॉइंट पे हमें देसी घी ऐड करना है। यहाँ पे आपके चावल एक दूसरे से मिक्स नहीं होंगे और खिले खिले रहेंगे जिस तरीके से मम्मी बोल हम्म
और कोतमीर डाल दिए ऊपर से पुदीना के पत्ते और कोतमीर। हल्के हाथ से मिक्स कर लो, मिक्स करके अच्छे से हल्के हाथ से चावल ना टूटे, पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ दो। सीज गया दम पर एकदम।
हम्म। और अभी यहाँ पे हमारे चावल बनके रेडी है।
चावल हम रेडी हो गए।
दावत वाले Matar Pulao चावल बनके रेडी है। आप इसे किसी के साथ भी खाने के साथ पेयर कर सकते हैं। चटनी, रायता, सालन, किसी के साथ भी आपको बहुत मज़ा आने वाला है। और अगर आप मेरी मम्मी के चैनल पर नए आए हो तो क्या आपको क्या करना है?
लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।
एंड हाँ तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
अल्लाह हाफिज़।
बाय। <laughs> बाय।